फिर दिखेगा यूवी का जल्वा टीम इंडिया में वापसी को तयार नेक्स में पसीना बहाते दिखाई दे दिगज भारती टीम के पूर्व दिगज बल्लेबाज युवराज सिंग एक बार फिर से क्रिकेट के मैदान पर वापसी करने जा रही है युवराज सिंग एक बार फिर से मैदान पर गिनबाजों के छक्के छुडाने के लिए पूरी तरहां से तयार नजर आ रही है युवराज सिंग ने इस बात की जानकारी अपने ट्विटर हैंडल पर वीडियो डाल कर दी है युवराज सिंग का ये वीडियो सूशन मीडिया पर आग की तरह तीजी से पैल रहा है इस वीडियो में युवराज सिंग अपने उसी अंदाज में शौर्ट्स के लिए खेला करते थी वीडियो शेयर करते हुए सिकसर किंग ने कहा वारियर इस बैक वही पोस्ट को कैप्शन देते हुई लिखा जो होने जा रहा है उसके लिए बहुत उत्साहित हूँ युवराज कह रही है मैंने कहा थोड़ी क्रिकिट प्रैक्टिस मैं भी कर लू ये नहो जब टूर्नमेंट आए तो आपको बता दे कि युवराज सिंग स इडन गार्डन्स के मैदान में खेला जाएगा इस लीग में कई भारते दिगज टीम में वापसी करने जा रही है जिन में से एक युवराज सिंग है आपको बता दे कि युवराज इंडिया महराजा के लिए खेलते दिखाए देंगे जिसके कप्तान बी सिस्याई के अध् अब दिगज खेलाडी भी टीम महराजा के लिए खेलते नजर आएंगे आपको बता दे कि इस मैच में इंडिया महराजा के सामने रेस्ट आफ वर्ल्ड खेलने जा रहा है इस टीम के कप्तान इंगलैंड के पूर्व दिगज कप्तान ओइन मौर्गन रहने वाले हैं युवराज सिंग चिन्ने सुपर किंग्स के खिलाफ साल 2019 में वान खेड़े के मैदान पर मुंबई इंडियन्स के लिए खेलते नजर आए थी आपको बता दे कि इवराज सिंग ने जब सन्यास लिया था तो उस दोरान बल्लेबाज को BCCI ने एक आखरी बिदाई मैच भी आफर किया था लेकिन युवराज सिंग ने BCCI का ये प्रस्ताव ठुकरा दिया युवराज सिंग के करियर की बात करे तो बल्लेबाज ने अपने पूरे करियर में शांदार बल्लेबाजी की है जहां उन्होंने टेस्ट में 1900 तो वही वंडे में 8701 रन बनाए हैं आई पे इस खबर में फिलाहल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रही है वन इंडिया के साथ